है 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 लो स्वागत आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर तो अभी तरह दिसकाउंट के ठीक है टाइप 14 तक पड़ चुके था आज दिसकाउंट के टाइप 15 से कॉंटिन्यू करेंगे ठीक है तो डिसकाउंट के टाइप 15 देखी कुस्टनमर पहला क्या है जब एक रेडियो क अंकित मोल 4800 रुपए दुकान दा 10 प्रिस्ट का एक बट्टा देता है तो वह 8 प्रिस्ट करता है यदि वह कोई बट्टा ना दे तो उससे उसका लाव प्रिस्ट क्या होगा तो ठीक है इस टाइप कोस्टनम देखो क्या करते हैं इधर MP लिख लो ठीक है इधर CP लिख लो आधर इसके फ्रेस्ट का बट्टा देता है तो मैंने क्या हूता है जब बट्टे वाला होगो वह कहाँ जाएक CP की नीचे तो 10 प्रिस्ट बट्टा दे रहा है तो 100 मिदस गया 90 ठीक है प्रिट अब वह आठ्पेस लआप कमाता है तो आठ्फ sec नेचे जोड़ जेंग तो आर प्रसेल लाप कमाता है तो इस मेहाँ नीचे जोड़ ते तो आर प्रसेल ला कमाता है तो इसमेफी सोगा conveni अब मतलब क्या यार जब कोई बट्टा नहीं देगा तो बट्टा नहीं होगा तो जो आपका MRP होगा तो 5 रुपए की चीज थी 6 रुपए में बेचेगा तो कितने का फाइदा हो जाएगा एक रुपए का फाइदा सब्सक्राइब तो आपको MRP मिलता है यानि MP मिलता है MP में इसकांट देते हैं तो आपको SP मिलता है ठीक है अब यहां पर CP में कुछ increase करेंगे यह increase होगा या decrease होगा ठीक है profit होगा या loss होगा तो आपको क्या मिलेगा SP तो इसका कहने मुलेगा क्या है अगर इसकांट दे रहे हैं तब भी SP मिलता है और CP में अगर profit होगा तब भी क्या मिलता है SP मिलता है तो यह concept हम दोग यूज करेंगे 10 alike देता मदलाम क्या कोई चीज प्रचिज कितने गोचैंगे 90 होजाएगी थीए और przest पर अवाज कमाता है एक सो कितना होगा भाई 90 होगा ठीक है जब इसमें प्रॉफिट कमाएगा तो हमारा एस्पी कितना होगा एक सो आठ होगा तो यह दोनों वैल्यू आपस में एकको लोंगी तो एक सो आठ बटे नबबे ठीक है अब आप से पुछा कि रहा है कि ठीक है कोई लाब प्रिस्टत क्या न प्रॉफिट हो जाएगा प्रॉफिट हो जाएगा अमिद आपको सोन आया होगा तो अब दो कुछ सिंपल में इसके भी सिंपल तरीका है ठीक है तो हमने सोच रहें यह यह यूज क्यों निगालना था इसलिए इसके यूज नहीं करेंगे तो थर्ड मैंठ वीजी है तो दस प्रस्वर्म क्या होता है अब इस कितना हो जाएगा तो न्थे जह ठीक है ये अमार प्र हो गया और यह एस पी हो गया ठीक है अब दोखो रहा है आठ पर से लाफ कमाता है तो 8 पर से मुझना लब क्या होता है 100 रूप एक चीजे आठ पर लाब लेकि बैचे कितने बैचेगा 108 पर तो यह नब्रे वाली वालू कितनी होगी भाई 108 होगी यह कितने गुना है 12 गुना ठीक है बारा नहीं 108 यह भी कितना गुना होगी बारा गुना तो 120 ठीक है बारा दाम 120 हम लोग चेक कर लें 100 से किनना जादा है 100 यह 20 परसेंट जादा तो प्रॉफित किनना हो जाएगा 20 परसेंट ओके चलिए बढ़ते हैं कुछ नवर सेकेंड क्यों ठीक है तो कुछ नवर सेकेंड क्या रहा है कि एक बिजली की इस तरीका अंकित मूल ने तीन सु रुपए है दुकांदार इस पर बारा प्रिश्ट की छूट देकर भी दस प्रिश्ट का लाब अर्जित करता है यारी वह इस प 5500 में जाटा देंगे मैं 10 परिश्ट का लाब कुषे का कि एक सो दस में बचे एक सो दस में बस इसका रेस्यों लेडिंग 25 182 वंचे 110 तो अब देखों रहा क्या बोलता है यह युदि इस पर कोई शूंत नहीं देगा तो जो आपका MRP होगा वो क्या कहलाएगा स्पिख लाएगा तो चार रुपय की चीज थी पांच रुपय बेच रहा है तो एक प्रक्ड होगा तो एक प्रक्ड होगा किस पे होगा CP पे तो एक बोटे चार गुणे 100 तो कितना प्रॉफिट हो जाएगा 25 प्रेसेंट ठीक है चलिए देखते हैं कुर्ष्ट नमर ठर्ड कुर्ष्ट नमर ठर्ड किया रहा है किसी वस्तु पर 20 प्रिस्ट की छूट देने पर भी 20 प्रिस्ट का लाव होता है यदि कोई छूट ना दी जाती तो लाव कितने प्रिस्ट होगा तो आप सिंपल सौन जाना चाहिए कि MP अपॉ योगत सो में 20 जोड़ देंगे 120 तो यह कितना हो जाएगा 26 के 120 चालिस तियां 120 बटे चालिस दूनी असी दो रुप एक चीज तीन पर में बेचेगा ठीक है MRP SP होगा कब जब कोई छूट नहीं दी जाएगी ठीक है 2 रुप एक चीज कितने में बेचेगा 3 रुप में तो क च्रेह नमर फॉर किसी वस्तु के क्राया मूल को कि रखा कर उसका मूल अंकित किया जाए कि गरहा को 5 पिस तक होती दे कर भी 33 पिस प्रस्चत का लाब हो तो पांच प्रस्चत कट होती दे रहा है 5 पिस मूल्या क्या होता है वाई एक बटे 20 तो अब 20 रुपए में ठीक है 20 रुपए की MRP होगी एक रुपए डिस्काउंट दे कितने बेचेगा 19 में ठीक है तो यह नीचे आला होता है MP और यह ठीक है MP अब क्या है 33 परसंट का लाब ले रहा है तो 33 परसंट क्या होगा कोई भी अगर 300 रुपए कि यह तो यह भी SP ठीक है 19 की वालू कितनी हो जाएगी 133 ठीक है तो 19 सत्य 133 तो इसमें भी साथ का क्या करेंगा मुल्टिप्लाइ करेंगे तो 20 सत्य कितना हो जाएगा 140 तो यह 100 से कितना जादा है बाई 100 से कितना जादा है 40 परसंट परसंट यह चली रहें कुम से नुमर पहला कि टाइप 16 का तो टाइप 16 को नमर पहला क्या रहा है टीपू ने एक अलमारी का मूल ले उसके क्रेमूल ले से तीस प्रिस्थत अधिक बढ़ा कर अंकित किया यदि वह 20 प्रिस्थत की छूट पर अलमारी को बेचे तो उससे कितने प्रिस्थत का लाव या हानी होगी तो सिंपल सा गुश्चन है ठीक है जिसको इन दोनों को जोड़ लो तो 30-20 कितना होगा 10 फिर क्या गरते हैं मल्टिप्लाइ कराते हैं तो पहले साइन का मल्टिप्लाइ कराएंगे प्लस इंटू माइनस माइनस और 30 कुण 20 कितना हो जाएगा 600 फिर राइट साइड से दो अंको बाद दसमलो तो 10 में 6 गरे 4 परसंट कि हमारा एंसर हो जाएगा चली शुकर देखते हैं सेकंड मैतट भी दिख लेते हैं तो कि इसेगर गिए भाइरं इसका घूर्ट सेकंड मैतषी ए कि अब दो खूल रहा समयाय रहा मन लेते हैंस पी कितना है हैंड़े एdefined ठीक है CP हैंडड है तो 30% अधिक बढ़ाकर रखा हुआ है तो प्रस्ट कर देंगे तो 130 क्या हो जाए भाई MP हो जाएगा ठीक है अब कहला है 20% की छूट देगा बेचता है तो 20% छूट देगे मलब कितने बेचेगा 80% में तो 130 का 80% निकाल लेंगे परसेंटेज से दो जीरो कड़ गए 308 एक सो चार तो 100 रुपे की चीज थी एक सो चार में बेच रहा है तो कितने को प्रॉफिट होगा 4% का ओके सौन्या गया अब इसका तो कोई एक मेथर्ड हो देख लेते हैं तीसरा मेथर्ड भी देख लेते हैं इसका थर्ड मेथर्ड हुआ वह देख लेते हैं रहा ठीक है तो सिंपल सा थर्ड मेथर्ड है कि यह क्या है एक सुट यह कुई बीचीज क्या होती है तो 20 परेशन की छूट देगा तो 20 परसंग में लब क्या होगा एक बठे 5 अब एक रुपर छूट दे कितने बेचेगा चार रुपर है एंठिके 5 रुपर उसका मारपी है चार रुपर है बेचेगा तो 5 वाली वैलू क्या दिए 130 तो 5 की वैलू 130 तो कितने गुणा है ये पांदुनी 10 पांच तो 26 गुना तो इसका भी क्या हो जाएगा ये भी 26 गुना हो जाएगा 26 को एक सो चार तो सो से कितना जाता है चार परसेंट यह वारा क्या हो जाएगा अंसर हो जाएगा चलिए लेखते हैं नेक्स टाइब ठीक है तो कुस्ट नेक्स टाइब निस्ट नमर सेगेंडर के रहा है कि एक वस्तू का अंकित मूल उसके क्रेमूल से 20 परसेद बढ़ा कर रखा गया यह दूसरी पच्छी पिश्ट की छूट पर बेचा जाए तो कितने परसेद लाबिया ह हमाणि होगे तो 20 परसेद बढ़ा कर रख गया मनलब क्या होंगा कोई भी चीज क्या होती है 100% 20 परशन बढ़ा कर िंते हैं 120 प्चीज फिच चूट दे रहा है तो कितने बेचे गभाई कोई भी चीज क्यों होती है 100 परेशन सेटीं व्टे सो परसेट लाइए बचितीं थ तो चालिस एकम चालिस चालिस थी या 120 तो 90 ठीक है यार 100 रुपए की चीज थी ठीक है अब वो 90 रुपए बेच रहा तो किन्दे का घाटा हो जाएगो इसको 10% का चलिए कुर्शन नमर ठीक है कि एक दुकांदार 400 रुपए की घड़ी खरीटता है इस पर लागत मोली से 25 अधिक अंकित करता है वह अंकित मोली पर 12 प्रिस्थ बट्टा देता है दुकांदारों कितने प्रिस्थ का लाब हुआ लोग यार कोई चीज क्या होती है 100% होती है ठ तो 25 बेचेगा ठीक अब 12 प्रिस्थ बट्टा दे रहा है मतलब कितना दे रहा है बाई 88 सवान बेचेगा तो परसेंट निकाल देंगे बस सौल कर लेंगे 25 को 125 पंचे 125 चार कम चार 22 को 28 तो 22 पंचे कितना हो जाए 110 100 रुपे की चीज 110 से बेच रहे कितने प्रॉफित होग का 10 प्रॉफित का चली वरते हैं टाइप 17 क्यों टाइप 17 क्या गह रहा है कि कॉस्टन पहला है प्रतिमा जब 12 चोड़ियां खरेती है तो उसे तीन चोड़ियां मुथ में मिलती है तो उसे कितने प्रिस्थ की छोट मिलती है ठीक है एक्शल में दोको उसको दो बारा चोड चोड़ियां है ठीक है तीन चोड़ियों मिलती है तो कितनी टीक हो टॉटल चोड़ियां हो कि निगें 15 ठीक है तो एक्शल में वस्व पंद्रा की कॉस्ट पढ़ेगी ठीक है अब कितनी मुफ्त देता है पटे टोटल इन्टू हैंडड ये कर लोग है तीन इकम तीन तीन जो आनि 20 вперuse प्रेस्ट क्या हो जाइगा ऑन्सर हो जा जाएगा क्या है जितनी ड्रुट है तोटल मुफ्त में थीरा 3 उप लएक टोटल गिले तोटल की उतंडेंगें 12 रॉब स्तीन छैसे देखते हैं थीकिंग अगला कुस्छ कुस्छ न्मेर 2 ठीक इसके कुस्छ निम्मर्र-टू कय करें कि एक दूकानदार 66 है दो वुवत मिन देता है बताई कि इसे छोट प्राप्त होगी दो जिंद ढ़जश्प मुफ्ट में देता है उसको उपर बटे टोटल चाहे प्लेस दो आठ इंटू सो तो इसको सौल को रोग कितना जाएगा 25 परसेंट कि एक वैपारी अंकित मौल पर 4 परसेंट का बत्टा में पत्रेता है इस प्रकार 35 परसेंटा लाब कमाता है तो अंकित मुल्ल को क्रेम मुल्ली से कितना प्रिश्थ बढ़हाय गया तो समय नहीं रहा चार प्रिश्थ का बट्टा देता है फिर क्या करता है पंदा वस्तुव पे खरीद पर एक वस्तुव और मुफ्तुव देता है मलब यह भी एक बट्टाई हुआ एक तिए पन्दा वस्तु की खरीत पर एक वस्तु मुख्ष देता है बट्टे टोटल खरीता कितनी है एक बट्टे फटिक उसको सिंपल कॉंसट्ट सहुआ सकते हैं तो चार पीसे तो क्या लिखेंगे एक बटे पच्चेस ठीक है मैं लाइब पच्चीस रुपए की MRP थी उसकी एक रुपए छोड़ दे रहा है तो कितने बेज़ेगा 24 में ठीक है यह आपको क्या हो जाएगा SP ठीक है अब समझना है रहा है यहां पर यहां पर 16 रुपए MRP है ठीक है एक रुपए छोड़ में बेज़े कितने बेज़ेगा 15 के ठीक है तो बस क्रोस क्रोस क्या कर देते हैं 25 पांतिया 15 और तुनी 16 आठ तरीका 24 तो पांदोनी 10 और तीन तरीका 9 तुमलें 10 रुपए की चीज थी 9 रुपए में बेच रहा है ठीक यहां सब्सक्त में आहिए, आप कहरा है कि 35% का लाप कमाता है, ठीके, तो 35% का लाप क्या होता है, 9,10 हो जाएगा, ठीके, 55% कमाता है, मनलब 100 वाली चीज कितने बेच रहा है, 135 पर, तो 9 वाली वेलु कितनी हो जाएगी, 135 हो जाएगी, 15 बनिया, 135 बनुद्र, एक सो पचास तो सो से कितना ज्यादा है पचास परसेंट ठीक है बस यह यह वारा क्या हो जाएगा अंसर हो जाएगा ठीक टाइप 18 का दिखने कोस्टन नमर पहला किरा किसी किताब का अंकित मुल एक जार रुपए एक फूटकर विकरेता उसे दो क्रमिक बट्टो पर आठ सु दस रुपए में खरीता है जिनमें से एक दस प्रिस्त दूसरा अपठनी है दूसरे बट्टे की दर क्या तो चलिए सॉल्व करते भाई दस प्रिसर बट्टा देता है तो दस प्रिसर मनलब क्या होता मैं एक भुट्टे दस कोई भी चीज अगर 10 रुपए की एक पर बट्टा दे कितने बेचेगा दस की चीज 9 रुपए में बेचेगा ठीक है अब दूसरा बट्टा पता नहीं तो पहला एक तो यह सब्सक्राइब निकालनी है तो इस दस का इस दस से एक यहार में भाग देदेंगे तो एक से रावर कितना हो जाएगा एक हजार बटे दस तो कितना जाएगा 100 ठीक है वाई की वालो निकालनी है तो आट सुदस बटे 9 तो 90 हो जाएगा ठीक है अब दूख समझने है रहें सो रुप एक चीज नबवे रुपे में बेज रहा है तो कितने डिस्कांट देगा 10 का डिक डिस्कांट होगा किस पे 100 पे सोन जागे और इसपो का सकते हैं तो देखो के सवग रेंगे कि यह गता है अंकित मुल एक जार उपए है तो एक जार डिसकॉंड क्या करते हैं कि देते हैं तो तो 10% क्या है में लोग 100 रुप एक चीज 10 रुप डिस्काउंड दे बेचे कि 90 बेचेगा दूसरा पता नहीं है तो हम लोग क्या माल ले थे X परसंट ठीक है X माल लेते हैं दूसरा में पता नहीं बट्टा तो X परसंट माल लेते वाई अब फाइनली चीज बेचता कितने में वो 810 रुपे में बेचता है ठीक है तो क्या करेंगा solve कर लेंगे तो दो 0 और ये 20 इसका एक 0 इसका एक 0 नौनीज़ एक 51 ठीक है तो एक स्रावब कितना हो गया नो बटे दस परसें अठाएंगे तो बटे में इंटूंस हो जाएगा तो दस एक्सराव कितना हो जाएगा एक्सराव कितना जाएगा 90 ठीक है मुल्ब क्या हो गया भाई सौर पर चीज ती 90 बेच है तो डिस्काउंट करने के दे रहा भाई यहो टेन पर्सेंट का ठीक है सुझ में आ गया भाई चली बढ़ते हैं कुर्शन अबर सेकेंड तो कह रहा है कि 16 रुपए की अंकित मूल है दो क्रमवार बट्टे देने के उपरांद इसे 12-24 रुपए में बेचा जाता है यदि पहले बट्टे किदर 10 परसेंट दूसरे बट्टे किदर क्या होगी यार तो 10 परसेंट मनलब क्या वाई रुपए का ठीक है तो यह सोला सो हो गया और यह 1224 हो गया तो अगर एक्स की वेलू निकालनी है तो क्या करते हैं वाई शोला सो बट्टे 10 वाई की वेलू निकालनी है तो बारा सो चोबिस बट्टे नौ 202 149 नो तीस के सब्टाई न चर्टाई यह 136 ठीक है तो एक्सकार प्रौफित ले रहा वए 24ічे ले रहा है चव्डेिस को प्रौफिट कि 2000 की डिस्कांट दे जन्यांक्न दे रहा है source EU इंटु सॉ तो आज के लिए इतना ही रखते हैं फिर हम लोग अब लोग कमेंट करके बिताएए कौन से शेप्टर सुरूगी आजा नेक्स्ट वाला